सो <clears throat> फाइनली गाइस मैच तो ख़त्म हो चुका है चेल्सी वर्सेस manchestercity का। और इस गेम को ऐसा देख के नहीं लग रहा था कि चेल्सी चेल्सी के अंदर चाह है कि वो premierleague के लिए कंटेंट करे, कम्पीट करे premierleague के लिए manchestercity के साथ, या फिर उनके अंदर ये इंटेंट है कि वो जाएं, अपना अपना जो गेम है वो दिखाएं और manchestercity को मीन्स टो टू टो टक्कर दे। ऐसा नहीं लग रहा था ये गेम देखकर, क्योंकि गेम की अगर हम बात करेंगे तो कुछ था ही नहीं गेम में। जितना था manchestercity ने पूरे गेम को डोमिनेट किया, मतलब फ्री खेल रहे थे वो। ऐसा नहीं लग रहा था कि उनको कोई किसी चीज़ के लिए उनको थोड़ा मेहनत भी कर रहा करना पड़ रहा है, ऐसा नहीं लग रहा था, क्योंकि चेल्सी चैलेंज ही नहीं कर रहे थे, कुछ कुछ चीज़ों के लिए चैलेंज ही नहीं कर रहे थे चेल्सी उनको। मिडफील्ड भी वैसा ही था, हल्का डेड पड़ा था मिडफील्ड से, मतलब पोजीशन लूज़ कर रहे थे manchestercity, फिर पोजीशन ले ले रहे थे, उनको ज़्यादा प्रेस भी नहीं करना पड़ रहा था, ज़्यादा कुछ मशक्क़त भी नहीं करना पड़ रहा था और इजीली बॉल ले ले रहे थे वो लोग। और बात करते हैं हम अब चेल्सी के अटैक अटैकिंग ऑप्शंस के, तो पहले मैंने जब स्क्वाड देखा तो ज़ियच और पुलिसिच स्टार्ट किया आज, उन लोगों ने दोनों ने स्टार्ट किया था अलॉन्ग साइड लुकाकू। सो ज़ियच और पुलिसिच का गेम फुल ऑफ था, मतलब वो लोग वो बॉल को होल्ड नहीं कर पा रहे थे, लुकाकू को अच्छे तरह से बॉल खिला नहीं पा रहे थे जो लुकाकू को चाहिए। जब आप लुकाकू को एज अ स्ट्राइकर खिलाते हो तब आपके पास ऐसे बंदे होना होने चाहिए जो लुकाकू को बॉल खिला पाएँ, फॉरवर्ड पासेस दे पाए लुकाकू को, और वो सब पूरा गायब था चेल्सी के साइड से। और ज़ियच को तो मेरे हिसाब से ज़ियच को खिलाना नहीं चाहिए था लुकाकू के साथ। मेसन माउंट या फिर काय हैवर्ट्ज बेस्ट रहता है। अगर टुखल ने मतलब जब टीम शीट निकाला था तभी उन अगर ध्यान दिया होता कि आप मैन सिटी से खेल रहे हो, आप एक मतलब आप एक चैंपियन टीम के साथ खेल रहे हो, वो आपको ज़्यादा मौका नहीं देगी, आपको पेसी प्लेयर चाहिए। और मतलब नहीं, जीएच के पास उतना पेस नहीं है, क्योंकि हमने देखा है कि जब भी बॉल लेकर लेकर वो जा रहे थे इजीली उनसे बॉल लूज हो जा रहा था, बॉल बॉल इजीली कलेक्ट कर ले रहे थे manchestercity के प्लेयर्स। सो अगर काय हैवर्ट्ज इस गेम में खेलते या फिर मैसन मेसन माउंट अगर शुरू से खेलते, मीन्स स्टार्टिंग मिनट से अगर वो खेलते तो कुछ हो सकता था इस गेम में। और इजीली manchestercity ने डोमिनेट कर लिया और वो लोग गोल थ्रेट दे रहे थे चेल्सी को, लगातार वो लोग गोल थ्रेट दे रहे थे राइट से, बर्नार्डो सिल्वा, रहीम स्टर्लिंग लगातार दे रहे थे। बट इस गेम को मतलब अगर मैं सही तरीके से अगर एंड अप करूँ तो इस गेम को एक बैंगर ही फिनिश कर सकता था, क्योंकि जितने भी चांसेस क्रिएट कर रहे थे मैन सिटी वो भी उतना मतलब लीथल नहीं था, आप बोल सकते हो। उनको भी मशक्क़त करना पड़ रहा था और इस मैच को, इस मैच में अगर रिजल्ट लेना था उनको या फिर चेल्सी को तो एक बैंगर चाहिए था, जो कि केविन De Bruyne ने दिया। तगड़ा गोल, वो गोल ना रुक सकता था ना आप मतलब एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वहाँ से De Bruyne शॉट ले लेगा। कोवाचिच, मुझे लगा हल्का कि कोवाचिच को थोड़ा सा क्लोज डाउन करना चाहिए था वहाँ पे, बट नहीं किया। लेकिन गोल गोल के बारे में आप कुछ नहीं बोल सकते हो। गोल बहुत तगड़ा था, बहुत हैवी गोल था, आप जिसको बोल सकते हो लीथल गोल, बैंगर था, it was a banger man. और Manchester deserve to win the game और they deserve to win the league, क्योंकि जिस हिसाब से उनका फॉर्म है मैनचेस्टर सिटी का, they deserve to win the league और वो जीतेंगे श्योर एंड सर्टन। और चेल्सी यहाँ से मतलब हाँ आप बोल सकते हो कि आज ऑफ गेम था, कोई भी प्लेयर उस टाइप का नहीं था। हाँ चेल्सी ने डिफेंड अच्छा किया, अच्छा से डिफेंड किया उन्होंने, बट फिर भी उनका गेम काफ़ी ऑफ था। अटैकिंग ऑप्शंस में बहुत ज़्यादा ऑफ था। लुकाकू, बस एक ही शॉट मैंने देखा लुकाकू का जो अच्छा सेव था एडरसन का। बाकी तो आप हकीम जिएच, आपका कैलम हडसन ओडोय आया था, फिर उसके बाद भी कुछ बन नहीं रहा था। मेसन माउंट आया, फिर भी कुछ नहीं बन पा रहा था। पुलिसिच भी जब तक था पिच में ऐसा कुछ कमाल नहीं किया उसने, या फिर बोल सकते हो कि कुछ क्रिएट ही नहीं हुआ आज मैनचेस्टर चेल्सी के साइड से। सो ये गेम ई मैनचेस्टर सिटी डोमिनेंस था पूरा और डिज़र्व करते थे मैनचेस्टर सिटी इस गेम को जीतना। सो गाइस इस गेम में तो और कुछ था नहीं। अब हम लोग मूव करते हैं अपने एक अब अगले गेम के तरफ। तो ये गेम काफ़ी इंटरेस्टिंग था गाइस, ये गेम बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग था। और इस गेम में मैनचेस्टर सिटी वर्सेस astonvilla की मैं बात कर रहा हूँ। ये गेम टू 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 पे मीन्स ड्रॉ हो गया गेम, और ये गेम astonvilla डिज़र्व करती थी, विन डिज़र्व करती थी astonvilla इस गेम में। अगर मतलब कम से कम टू थ्री का तो स्कोर होना चाहिए था, इस गेम को एक जस्टिस मिलता। अगर टू थ्री का स्कोर होता, astonvilla जीतती तो इस गेम को जस्टिस मिलता। और manchesterunited ने ऐसा कुछ खास किया नहीं, जैसा उनका स्लॉपी प्ले रहता है सेम वैसा ही रहा, ना कुछ क्रिएट किया। बस फर्स्ट फोर्टी फाइव मिनट्स वो लोग थे थोड़ा गेम में हल्का फुल्का, बट सेकंड फोर्टी फाइव मिनट तो वो गेम में ही नहीं थे। astonvilla ने पूरा बॉस कर लिया था पूरे गेम को सेकंड फोर्टी फाइव मिनट्स में। और जब जब वो astonvilla तो मेरे ख्याल से सेकंड के फोर्टी फाइव मिनट्स में कहीं बॉल लूज़ किया ही नहीं उन्होंने। जब जब लूज़ कर रहे थे तुरंत तुरंत वो लोग पोजीशन अब बैक कर ले रहे थे अपने पास। और जो गोल्स दो उन्होंने कंसीड किए थे, astonvilla ने जो ने जो दो गोल कंसीड किए थे वो एरर था, आप बोल सकते हो। manchesterunited का उतना कुछ इसमें ये नहीं था कि उन्होंने गोल क्रिएट किया या फिर गोल अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट किए, ऐसा कुछ नहीं था। वो एरर्स थे दोनों। पहला गोल एमिलियानो मार्टिनेज का एरर था जो उसने बंदे ने ग्रैब नहीं कर पाया अच्छे से और गोल हो गया। दूसरा गोल तो सैमसोन का सीधा एक बैक पास था, जो फालतू बैक पास जो नहीं पहुंचने वाला टायलर मिंग, मिंग्स के पास, और इजीली फ्रेड ने बॉल को लिया ब्रूनो फर्नांडिस का, तो वो फिनिशिंग बहुत तगड़ा था। बट manchesterunited डिजर्व करती थी इस मैच को लूज़ करना, और वो उनको डिजर्व करना चाहिए, क्योंकि मैंने तो पहले ही बताया है कि manchesterunited के बारे में मैं बात करूंगा ही नहीं, क्योंकि मैंने पहले ही बताया उनके पास प्लेयर नहीं है। राल्फ रांगनिक के सिस्टम के अंडर खेलने के लिए उनके पास प्लेयर नहीं है, और वो सफ़र करेंगे, वो सफ़र करेंगे। manchesterunited day day in day out जितने भी मैचेस खेलेंगे वो सफ़र करेंगे, क्योंकि उनके पास प्लेयर्स नहीं है भाई। राल्फ रांगनिक बेचारा करेगा क्या भाई, कितने सिस्टम चेंज कर लेगा, प्लेयर ही नहीं है उस हिसाब का उस टीम में, तो फिर क्या ही कर सकता कोई मैनेजर। अब <clears throat> दूसरा सिस्टम तो नहीं ला सकता ना, कोई सा भी सिस्टम नहीं अडेप्ट कर, करवाएगा ना इतनी जल्दी। सो उसके सिस्टम का प्लेयर्स है ही नहीं manchesterunited में, और वो लोग सफ़र करेंगे। मैं तो मतलब मैं प्रेडिक्ट कर रहा हूँ कि manchesterunited अगर टॉप सिक्स में भी फिनिश नहीं करती है तो कोई सरप्राइज नहीं होगा, क्योंकि प्लेयर्स नहीं है भाई उनके पास। हाँ, दो तीन क्लच प्लेयर्स हैं, अगर चाहेंगे तो हो सकता है, बट नहीं, नहीं होगा, क्योंकि उनका परफॉर्मेंस बहुत बदतर है, बहुत ख़राब परफॉर्मेंस manchesterunited का, जिसको बोल सकते हो फालतू, एकदम बकवास परफॉर्मेंस manchesterunited की तरफ से। और astonvilla भाई, astonvilla लूका डीनिया का जो साइनिंग है, philipecoutinho का जो साइनिंग है भाई साहब, बहुत तगड़ा, बहुत तगड़ा। मीन्स जेरार्ड को चाहिए था, मेरे हिसाब से जेरार्ड को चाहिए था ये साइनिंग्स। और कैश, मैथ्यू कैश के बारे में बात करूंगा, राइट, राइट बैक और लेफ्ट बैक तगड़े हैं astonvilla के पास। प्लस एमी, एमी बुंडिया, एमी बुंडिया ने पूरे गेम को बॉस कर लिया। मीन्स उसका पोजीशन भाई, पोजीशन ले रहा था, ऐसे ऐसे जगह पर पोजीशन ले रहा था जहां देखो आप एमी बुंडिया वहां पे अवेलेबल होगा। सो बहुत तगड़ा गेम था astonvilla का पर्सपेक्टिव से, और उनको ये गेम विन, वो विन डिजर्व करते थे इस गेम में, वो विन डिजर्व करते थे। और अगर वो विन नहीं तो उनका भी उन्हीं के गलती की वजह से वो नहीं जीते हैं, क्योंकि उन्होंने अगर गोल कंसीड नहीं किया, इतना सिली सिली गोल कंसीड नहीं किया होता तो वो लोग शायद जीत जाते इस मैच को। और manchesterunited भाई क्या करेंगे पता नहीं, क्या होगा उनके साथ पता नहीं, क्योंकि डे इन डे आउट उनका इतना ख़राब परफॉर्मेंस रहता है। मुझे तो आज भी लग रहा था अगर manchesterunited जीतेंगे तो ये मीन्स क्या ही बोलोगे, ये लकी विन होता अगर manchesterunited आज जीतते, क्योंकि वो गेम में थे ही नहीं, गेम में कहीं नहीं थे manchesterunited। फर्स्ट 45 मिनट हल्का फुल्का उनका अच्छा रहा, इतना भी नहीं कि वो पूरा डोमिनेट किए थे। फर्स्ट 45 मिनट भी उनका हल्का फुल्का अच्छा था, थोड़ा बहुत अच्छा था। एलांगा और मेसन ग्रीनवुड अच्छे रन्स निकाल रहे थे और गोल, गोल पे शूट कर रहे थे, बट फिर उसके बाद तो पूरा डिहेया ने बचा लिया manchesterunited को। आप एक तरह से बोल सकते हो कि हाँ डिहेया ने बचा लिया। डेनिया का वो तगड़ा सा सेव किया डिहेया ने, भाई साहब वो तो गोल डिजर्व करता था। बोंडिया का जो हेडर था, कॉर्नर जो सेट पीस कॉर्नर से तगड़ा हेडर था, वो भी गोल डिजर्व करता था। बट डिहेया इस सीज़न कुछ अलग ही लेवल पर है। डिहेया का जो आप बोल सकते हो डेवलपमेंट अभी दिखा है, क्योंकि इतने सालों में तो हम लोग नहीं देख पा रहे थे कि डिहेया, बट इस सीज़न भाई डिहेया आ गए। डिहेया टॉप, टॉप फोर में है गोलकीपर्स, अगर देखो तो पूरे वर्ल्ड में टॉप फोर में गोलकीपर्स में तो डिहेया टॉप फोर में है। और हाँ, अब पॉइंट टेबल में भी थोड़ा सा इधर उधर हो गया, manchesterunited सेवेंथ पे है आज के ड्रॉ के बाद। और देखो क्या होता है यार, क्योंकि जिस हिसाब से manchesterunited का परफॉर्मेंस वो डिजर्व नहीं करता, टॉप सिक्स भी डिजर्व नहीं करते हैं। इतना घट-, घटिया परफॉर्मेंस आप दोगे डे इन डे आउट तो कैसे चलेगा भाई, टॉप सिक्स भी आप डिजर्व नहीं करते हो, फिर क्या ही बोले। manchesterunited बहुत बकवास खेल रही है आजकल। और अब मैनेजर को गलती नहीं, मैनेजर को कोई ब्लेम नहीं कर सकते आप, वो सब प्लेयर्स का है जो है, झमेला झपाटा जो है सारा कुछ प्लेयर्स का है, प्लेयर्स के गलती के वजह से ही ये है जो है। सो गाइस आज के वीडियो में इतना ही था, ये रिव्यू वीडियो था बेसिकली, और आज के वीडियो में इतना ही था। आपको मेरा अगर अच्छा लगता है कंटेंट तो please subscribe to my channel and thank you.